Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे YouTube channel Vikas three one tech में। तो फ्रेंड्स, अगर आप एक यूट्यूबर हैं, यूट्यूब पर आपका यूट्यूब का चैनल है, तो आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने यूट्यूब चैनल पर playlist कैसे क्रिएट कर सकते हैं। playlist क्रिएट करने के बाद आप उसमें वीडियोस को कैसे ऐड करेंगे, मतलब आप साथ में अगर अपनी वीडियोस को भी playlist में ऐड करना चाहते हैं तो वो आप कैसे करेंगे। और इसके साथ साथ ये भी सिखाऊंगा कि आप अगर आप किसी playlist को हटाना चाहते हैं, रिमूव करना चाहते हैं, तो उसको रिमूव करने का सही तरीका क्या है, कैसे रिमूव करते हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में सीखने को मिलेगा। और ये सब कुछ मैं आपको आपके मोबाइल फ़ोन से ही करके दिखाऊँगा, आपको पीसी या लैपटॉप की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं होगी। तो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, इसलिए वीडियो को पूरा शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल के ऊपर आए हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके उसे ऑल पे सेट कर लें, जिससे आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर। तो यहाँ पे आपको playlist क्रिएट करने के लिए कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल आपको अपनी यूट्यूब की जो एप्लीकेशन है उसे ओपन कर लेना है। यूट्यूब की एप्लीकेशन आप जैसे ही ओपन कर लेंगे उसमें आपको अपने चैनल से लॉगिन कर लेना है। ठीक है, मैंने इसमें लॉगिन किया हुआ है एक डमी चैनल से। उसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे लास्ट में आपको नीचे आप देख सकते हैं होम, शॉर्ट्स, प्लस, सब्सक्रिप्शन और लाइब्रेरी का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर में अपने चैनल के आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से अगर आप अपने चैनल के ऊपर जाएंगे, your channel पे क्लिक करके, और यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी playlist में आप आएंगे तो यहाँ पे playlist में आपकी ऑल वीडियोस वाली बस एक ही playlist है और यहाँ पे ऐड playlist नहीं, playlist क्रिएट करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो अब आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आ जाना है और यहाँ पे बॉटम राइट में जो लाइब्रेरी का ऑप्शन है आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आप देख सकते हैं playlist यहाँ पे लिखा हुआ है, व्यू ऑल यहाँ पे लिखा हुआ है। तो playlist के सामने जो व्यू ऑल लिखा है आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सामने क्रिएट ए न्यू playlist का ऑप्शन आ गया, आपको सिंपल इस पर क्लिक करना है। यहाँ पे हम नेक्स्ट करेंगे। ठीक है, यहाँ पे आप अपनी playlist का टाइटल दे देंगे। टाइटल जैसे मैं डेमो दे देता हूँ, आपको सिखाने के लिए बना रहा हूँ मैं। ठीक है, यहाँ पे प्राइवेसी प्राइवेट ही रहने देंगे, आप जो चाहें प्राइवेसी यहाँ पे कर सकते हैं। अनलिस्टेड पब्लिक, पब्लिक करना चाहें पब्लिक कर दें। तो पब्लिक आप जब करें जब आप इसमें वीडियोस ऐड कर लें कुछ, ठीक है, या फिर आप डायरेक्ट पब्लिक भी कर सकते हैं। मैं अभी प्राइवेट ही रहने देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है, तो क्रिएट पे मैंने क्लिक किया।
तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मेरी डेमो वाली playlist जो है वो ऐड हो गई है। अब यहाँ पे आप मान लीजिए आपको कोई वीडियो इसमें एडिट करनी है, मतलब playlist के अंदर ऐड करनी है, तो वो कैसे करेंगे आप, यहाँ से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। बाहर आने के बाद आप जाएंगे वाइट स्टूडियो के अंदर। वाइट स्टूडियो के अंदर जैसे ही आप जाएंगे तो यहाँ पे आपके सामने आपकी जो डैशबोर्ड है एप्लीकेशन का वो ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको कंटेंट के अंदर जाना है, ठीक है, और जिस वीडियो को आप playlist में ऐड करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे मैं थर्ड नंबर वाली इस वीडियो पे क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे सिंपल ऊपर पेंसिल वाला जो आइकन है उसमें एडिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उसके बाद नीचे विजिबिलिटी, फिर ऑडियंस, फिर playlist का ऑप्शन है। तो आपको इस playlist वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से हमें डेमो वाला सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब ये दोनों के अंदर हो गया, उसके बाद डन कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे ऊपर सेव कर देंगे। सेव पे जैसे ही क्लिक कर देंगे तो ये जो आपकी वीडियो है उस playlist के अंदर भी ऐड हो जाएगी। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ से बाहर आ जाएंगे, अब वापस यूट्यूब वाली एप्लीकेशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पे आप रिफ़्रेश कर लेंगे तो आप देख सकते हैं ये डेमो के अंदर आपकी एक playlist यहाँ पे ऐड हो गई है, ठीक है। इस तरीके से ऐड हो गई। अब मान लीजिए आप इस playlist को डिलीट करना चाहते हैं तो उसके तरीका क्या है कि आप सबसे पहले इस वीडियो जो ये आपकी वीडियो इसमें ऐड हुई है उसके सामने जो यहाँ पे थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं वीडियो के सामने, आपको इन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको रिमूव फ्रॉम डेमो, मतलब रिमूव आपकी playlist से रिमूव करना है। इसको रिमूव आप जैसे ही कर देंगे उसके बाद ये इस तरीके से दिख जाएगा आपके सामने, नीचे लिखा आ गया रिमूव फ्रॉम डेमो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आपको ऊपर थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको डिलीट playlist इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे डिलीट कर देना है। तो आपकी जो playlist है वो डिलीट हो गई। तो इस तरीके से आप यूट्यूब पर अपनी playlist क्रिएट कर सकते हो, ठीक है। उसमें वीडियोस को ऐड कर सकते हो और अगर किसी playlist को डिलीट करना चाहो तो आप डिलीट कर सकते हो। मैंने सब कुछ आपको सिखा दिया है।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ अब आप सीख गए होंगे कि आप किस तरीके से YouTube पर playlist क्रिएट कर सकते हैं, अपनी वीडियोस को ऐड कर सकते हैं और अगर किसी playlist को रिमूव करना चाहें तो आप वो कैसे कर सकते हैं। मैंने सब कुछ आपको इस वीडियो में सिखा दिया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.